नमस्कार आप देखना सुरू कर चुके हैं मुझे पप्रवाव मैं हूँ आपके शानाथ आधित मुझे पप्रपुर में एक वार फिर स्राप से भड़ी ट्रक को उत्पाद विवा के टीम ने पकर लिया आपको बताते चले कि फकली चेक पोस्ट के पास वाहन चेकिंग के द आपकी खेप को लाया जा रहा था जिसके बाद जो है उसको जब्त कर लिया गया वही त्रक सबार पर एक व्यक्ति को भी पूलिश ने ग्रिफतार कर लिया पूड़े मामने को लेकर उत्पाद अधिक शाक अभिना कुमार क्या कुछ कर रहा है पहले आप उसुनिये क्योहार के सीजन में उत्पाद विभाग मुजफरपूर द्वारा निरंतर गस्ति एवं छापे मारी की जा रही है इसी क्रम में कल फाकुली चेक पोस्ट के आसपास टीम जो है वहां जांच कर रही थी एवं गस्ति के क्रम में थी और जो हाजीपूर दिशा से जो ट्रकें आ रहे थी उनकी चेकिंग चल रहे थी इसी क्रम में एक ट्रक सामने शाता हुआ दिखाए दिया ट्रक को रुखवाया गया और ड्रैवर से पूच्ताच की गई तो ड्रैवर थोड़ा घवराया प्रतीत हुआ और उसके बाद संदे उत्पन हुआ और संदे क्याधार पर ट शराब हो सकता है उसके बाद पूरी अच्छी तरह से चेक करते हुए शराब को बरामत किया गया है शराब काफी मात्रा में है काफी मात्रा में बरामत की गई है और एक अनुमान है कि यह 20-25 लाग की शराब है किसी के गिरफतारी भी हुए हाँ इसमें ट्रक में शवार व् तक गिरफ्तार किया गया है यह व्यक्ति-मुजफर पूर जिले का रहने वाला है एस उसके पास एक मोबाइल फून बरामत हुआ है उसमें ज्यादा नमबर नहीं है परन्तु जो माफिया है जिसके संपर्क में था जिससे दिशा निर्देश प्राप्त करते हुए यह हुआ क तरिक्षख और विना कुमार क्या कुछ करनाते है आपको बताते चले कि यही ओर ट्रक है जो जारखन से मुझहपपोर लाया जा रहा था जिसमें भाडी मात्रा में छराब की arrests की खेब जो है लक्री के कुन्नी से जो है छीपा कर स्राब की खेब को लाया जा रहा इसके बाद वहां चेकिन के दोड़ान जो है फकली चेक पोश्ट के पास उत्पाद अधिक उत्पाद की टीम ने जो है इसको पकर लिया है जिसमें भारी में तो लगभग 25 लाग की शराब बताई जा रही है लगभग 25 लाग की शराब जबत की गई है तो इसी तरह के तमाम क्वार क्रें भी मुझी पपर बूबाओ झाल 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 झाल